तो मैंने ये पोहे की टिक्की कैसे बनाया है दिखे बहुत ही आसान और बहुत ही टेस्टी ये पोहा टिक्की तैयार हुआ है तो पोहा टिक्की आप लोग बनाने के लिए देखने के लिए वीडियो को फूल वाच किजिएगा तभी आप सभी लोगों को मेरी ये रेश्पी समझ में आएगे थैंक्स पॉर वाचिंग अब प्रतिक्षा आप सभी लोगों का स्वागत करती हूं अपने योटूब चैनल डिपको की रशोई में तो आज में फ्रेंड्स आप सभी लोगों के लिए फिर से कुछ नई रेश्पी लेकर आई हूं तो आए रेश्पी चालू करते हैं फटा फटा पटा तो आज में आप लोगों के साथ जो है देखिए यहां पे मैंने एक कप पोहा ले लिया है यह है पोहा तो आज में पोहा की रेश्पी आप लोगों के साथ इसकी आज हम नास्ता आप लोगों को बना के शेयर करेंगे तो वीडियो के साथ आप लोगों को बने रहेगा तो यहां पे सब से पहले क्या करना है पोहे को हमें तो देखिए यहां पर फ्रेंट्स पोहा को जो है हमें भींगो देना है पहले से बिंगो देने से क्या होगा कि पोहा बिल्कुल सौफ्ट हो जाएगा तो इसे मैंने पहले से भींगो दिया था जितना आप लोगों को दिखाया मैंने एक कप इतना ही पोहा मैंने भिंगोया है आप जितना बनाना चाहती है उस हिसाब से ले शकती है तो पोहा का नाश्टा बनाने के लिए फ्रेंड्स देखिए इसके लिए मैंने यहाँ पर तीन यह उबला आलू ले लिया है और थोड़ा सा 2-3 चम यह सूझी लिये हैं और आधी कटोरी मुमफली है कच्छी मुमफली है तो सबसे पहले हम मुमफली को भून लेंगे तो यहाँ पर फ्रेंट्स मैंने पैन रख दिया है गर्म होने के लिए पैन देखे गर्म हो गया है यह मुंफली को हमें भून लेना है तो यहां पर मैंने मुंफली को डाल दिया है बहुत ज्यादा इसे नहीं भूनना है इसका कच्चापन हम निकाल लेंगे तो मुंफली को दो मिनिट लगेगा भूनते ज्यादा समय नहीं लगेगा तो यहां पर देखें मुंफली जो है चल देते हैं और इसे मैस कर लेना है तो आलो को हम मैस कर लेंगे चम्मस से या फिर आप हाथों से ही कर सकती है मैस तो इहां पर हम चम्मस से आलो को तोड़ देते हैं आलो को मैंने मैस कर लिया अब यह जो पोहा हम भिंगो के रखे थे पहले से यहां पर मैंने एक कप पोहा पहले डाल देते हैं इसी आलो में और अब इसमें हम डालेंगे देखें यहां पर मैंने लिया हुआ है बारिक कटा धनिया तो धनिया डाल देते हैं हरी धनिया डाल देंगे और बारिक कटा प्याज ले लिये हैं एक चमच एक हरा मिर्च ले लिये हैं बारिक कटा हुआ और प्याज एक बड़ा लिये हैं तो सारे को हम डाल देते हैं डाल कर इसे हमें मैज कर लेना है तो यहाँ पे मैंने सभी को डाल दिया है अब इसमें हम एड करेंगे यह देखी यहाँ अब करेंगे यहाँ पर सूजी लिये हैं 2-3 चमच के लगभग हम सूजी लिये हैं ज्यादा नहीं थोड़ा सा सूजी का हमें इस्तेमाल करना है तो सूजी को भी मैंने डाल दिया अब इसमें हम डालेंगे खड़ा जीरा 1 चमच 1 चमच डाल देंगे काली मिर्च पाउडर और आप इसमें डाल देंगे नमक नमक अपनी टेस्ट अंसार डालेंगे आप अपनी टेस्ट अंसार जादा या कम कर सकती है नमक को तो यहाँ पे सारे चीज को अब हमें मिक्स कर लेना है तो यहाँ पे मैंने थाले लिया है आई ये जो मुम्फली भूनके हमने रखा था, उसे मिक्सर में चला लिया, इसका पावडर बना लिये हैं, हलका दरदरा कर लिये हैं, और इसे भी डाल देते हैं, अब सब को हमें कर लेना है, अच्छे से मिक्स, तो यहाँ पे हम जो है, थोड़ा सा तिक्षी लाल मिर्च का भी डाल रहे हैं पाउडर अगर आप तीखा कम खाना पसंद करते हो तो इसे इसकेप कर दीजेगा तो यहाँ पे हम हरी मिर्च और थोड़ा सा तीखी लाल मिर्च पाउडर का भी इस्तेमाल किये हैं थोड़ा सा यह सब चटक रहता है तो ज्यादा ही अच्छा लगता है हाथों से ही अच्छे से मिक्स होगा तो इसलिए मैंने हाथों से ही यहाँ पर मिक्स किया हुआ है देखें अच्छे से मैस कर बिल्कुल कर लेना है अब यहाँ पर मेरा यह हो चुका है मिक्स यहाँ पर प्लेट में फ्रेंड्स मैंने ब्रेड लिया था ब्रेड को घर पर ही जो है जार में इसका ब्रेट क्रम बजार में भी मिल जाते हैं आप चाहे तो मार्केट से भी मंगवा सकती हैं लेकिन मैंने घर पर ही इसे ब्रेट को जो है मिक्सी जार में डालके इसको पीछ लिए हैं और अब हम हथेलियों पे सबसे पहले तेल लगाते हुए टिक्की को जो गोल सेप में बस एक बार ही तेल लगाना है बार बार नहीं लगाना है तो एक बार हम तेल लगाएंगे अपने हाथों में इससे क्या होगा ने कि डो हमारा चिपकेगा नहीं और अच्छे से बन के रेडी हो जाएगा तो देखे सारे को बस ऐसे ही हमें एक एक करके सब को पहल बहुत ही टेस्टी बनके तयार होते हैं जब आप खुद बनाएंगे न तो यकीन मानिए कि आपको विश्वास होगा कि नहीं ये बहुत ही अच्छे पोहे के नास्ते चटपट तयार हुए हैं और इतनी क्रिस्पी ये नास्ते बनते हैं कि मैं बोल नहीं सकती हूं जब आप खाएंगे तो यकीन किजिए और जटपट में नहीं कोई समान जो है बहुत ज़्यादा इसमें लगने वाला है तो यहां पर मैंने पैन गरम कर दिया और देखिए गैसान करके पैन रख दिया है गर्म होने के लिए पैन हमारा गर्म हो चुका है तो इसमें डाल देते हैं सर नहीं अच्छ dets जाय आगया तभी जो ए अच्छा बनता ऐन इसमें शेकने में दीए बेट का सवह हम जो लिये से आपको दिखाते हैं बिल्कुल पास्टेश तो ब्रेट का जो यह हम लिये हुए है हैं म् पाडर बनाके इसे ब्रेट करम बहु सकती हैं तो इसको क्या और बन के यह तैयार होने वाले हैं तो चारु तरफ से हमें अच्छे से बिल्कुल इसे लगा के एक की-कर-कर यह मुझे डाल देंगे आप चाहे तो टेल में इसे यह घे में तल भी शक्ति हैं आप के ऊपर हैं अगर आपका मन करें तो आप इसे तल कर भी बना सकती है लेकिन मैंने यहाँ पे जो है सेक कर किया है सेका हुगा है पैन में इससे तेल भी कम लगेंगे और आपके अच्छे बनते हैं तेल घी के कम इस्तिमाल होते हैं तो आप देखिए यह सेक जा अच्छे से फिर इसे हम पल लट देते हैं तो देखिए कितना पढ़ियां बिल्कुल लाल लाल ये तैयार हो रहे हैं बहुत ही टेस्टी है होते हैं तो देखिए यहां पे मैंने सब को पलट कर शेक लिया है अब इसे हम प्लेट में निकाल लेते हैं यह देखिए यहां पे मैंने प्लेट में निकाल लिय एक एक करके सभी को निकाल लेंगे और ऐसे ही बाकी को भी हम शेक लेते हैं तो लीजिए फ्रेंड्स हमारे गर्मा गरम टिक्की बनके तैयार हैं आप लोग जरूर बताईएगा कि आप लोगों को मेरी टिक्की रेश्पी कैसी लगी और हां अच्छी लगी हो तो लाइक कमें के साथ खा सकती हैं बहुत ही बच्चे तो मांग मांग के खाएंगे बच्चे बड़े सभी को ये बहुत पसंद आने वाले हैं और बहुत ही कम समानों में भी ये तैयार होने वाले हैं इसमें कोई एक्स्ट्रा चीज़ आपको नहीं डालना है तो ये मेरा रेड़ी है बनक नए होंगे या अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया होगा तो प्लीज प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लिजेगा बेल आइकन को प्रेश कर लिजेगा आप लोगों को मेरी रेश्पी अगर अच्छी लगी हो तो अपना प्यारा प्यार कमेंड और लाइफ जरूर किजिएगा बाइबार